हाई मैं प्रकासर आज आपके लिए बाइलोजी का जो टॉपिक लेका आया हूं उसका नाम है हुमेन एस्पर्म मानव शुक्रानू नियुक्रान कि इस्पर्म को इस्पर्म मेटो जुआन भी कहते हैं या यह एक ह्प्ल्वाइड शन्रचना होती है क्योंकि इसका निर्मान अर्सुत्री विवाजन के दुआरा होता है या नर युगमक है जिसका निर्मान नर जनद जनद को अंग्रेजी में गोनेट कहते हैं जिसका निर्मान नर जनद बिर्सन में होता है मनुष्य के नर में एक जोरे बिर्सन होते हैं और दोनों ही बिर्चन में शुक्रानू का निर्मान होता है, मानव सुक्रानू लगभग about site micron meters लम्बा होता है, इट्मिन्स यहां से यहां से यहां से पूरा distance है, या डिस्टेंस साइट मैक्रोन मीटर का होता है इसकी जो चवराई है इस टॉप जो चवराई है या तीन दसंबला पाँच मैक्रोन मीटर का होता है बास्तम में जो सुक्राणू है वो चार भाग में बंटे जा सकते हैं सुक्राणू को हम लोग चार भाग में बंट सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं या क्या है एक भाले नुमा या टैड़ पूल लाइक स्ट्रेक्चर बोल सकते हैं ये क्या है एक भाले नुमा भाले का आ का तो पर में आप देख सकते हैं कि स्पर्म का मुखरूप से 1 2 को नजरा रहा होगा तो 3 भाग और के स्पर्म को 4 भागों में बाट सकते हैं तो पहला भाग है आपका ह rant जो भाग है वह हेड किर मवा मतलब सिर होता है हेड मतलब शिर कह सकते हैं यह हिर मत का दाटपर resonance सकते हैं दूसरा इस बीच आप Sec. नेक किमें लिव मतलब गिरिवा या इसको गर्दन भी हम लोग कहते हैं तेसरा जो है वो है यह जो भाग है इस भाग को मिडिल पीश मद भाग कहते हैं जबकि यहां से नीचे का जो भाग है यहां से यहां तक क्या भाग है इसे टेल कहते हैं इस भाग को टेल कहते हैं पूछ कहते हैं अब देखें बारी बारी से हम इस चारो भाग का डिस्क्रिप्शन देंगे कि चारो भाग आखिर क्या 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 पॉनेंट को रखता है इसमें कौन-कौन से चीज पाए जाते और इसका फंक्सन क्या कौन सा भाग कौन सा कार्ज करता है तो सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा ह इस आगे का भाग के यहां से यहां तक का मेजर मेंड को यही और यारे जो कोर्नर और चुर्चों का के लाता है काँन एक यहां तक सुक्तिर्टर होता है इसका यह मैक्सिमम लेंद अब देखिए इसमें एक उपर का भाग है जो नुकिला भाग है इसे क्रों कहते जो感 ह 220 प्रक्रों कहते और ऋसमें एक परकार का गटनी तरल पाया जाथ यह क्या जाता है अप गटनी तरल अप घटनी तरल किशे कहते हैं जो किशी पदार्थ को भी घटित करने का काम करता है इसे पदार्थ का लाइसीन कहा जाता है चुकि शुक्रानू में पाया जाता है आता इसे एस्पर्म लाइसीन भी कह सकते हैं यह अप घटनी पदार्थ है हिंदी में लिखना और इसे एक क्रो जोम कहिए अब आते हैं इसका जो मुख भाग है यह भाग लगबग अंडा कार होता है यहां का जो लेन्थ होता है इस भाग से इस भाग से लेकर इस भाग तक जो लेंथ है यह लेंथ है 2.5 से लेकर 3.5 माइक्रोन मीटर तक का इसे इसका विर्थी भी बोलेंगे ति यह बिलकुल अंडाकार नहीं होता बलकि इसका वाइडनेस है इसका क्या लंबाई है लेकिन उपर से जो होता है यह चप्टा होता यह निकि इसको आप दाबोगे तो बिलकुल चप भाग में यह जो पूरा भाग है लगबख संगनित निकलियस पाई ती इससे हम मिटा रहे हैं क्योंकि अंदर का सनचना दिखाने में और सुभधा हो रही है यह जो भाग है यह वाग इसका कैंद्रक है यही भाग क्या है हीट का निकलियस है चुकि शुक्रानु क्या होता है गेमिट होता है शुक्रानु क्या है नर युगमक है नर गेमिट है आता यह क्या होता है है यह क्या होता है यह क्या होता है यह निकलियस है पलॉइड होता है और इसी में क्या होता है क्रोमोजोमल पार्ट होता है यह कर सकते हैं सारी जो अन में और कुछ भी नहीं रहा था इसका उपर के भाग को शेल मेंब्रेन या प्लाजमा मेंब्रेन के इसके पूरी उपर का जो भाग है इसे क्या कहते हैं इसे हम लोग शेल मेंब्रेन कि या प्लाजमा मेंब्रेन केहते हैं कोशिका वित्ती कह सकते हैं अब देखिए अब हम लेते हैं दूसरा भाग यह जो पतलासा यहां से यहां से यहां तक का जो भाग देख रहे हैं यह भाग जो है यह दूसरा भाग है और इस भाग को क्या कहते हैं इस भाग को नेक कहते हैं यह क्या है नेक स्थे माइक्रोमीटर ही लंबा होता एक दम बिलकुल छोटा से यह अम लोग अगर्दन नहीं होती है यह दो जो आप भाग देख रहें ये दो भाग इसे हम लोग یol कहते इसको तारक काय कहते हैं यह क्या है यह सेंट्रियोख है अब और अब कल kalगर अब देख रहें डाइग्राम में उपर का जो टारक हैवह मोगत है वह फिर यह बज इन रहता है किसी चीज को क्रियन नहीं करता यह उपर जो परका जो चारक का है यह मुकत भश्था मेराता है लimoreकिन नीचे का जो तारक का है सेंटीओल है इससे यह बलैक जो लंबाई में सनचना छाए जाती है और इस शुरू होता है और यहां तेल के टिप तक रहता है यह जो पूच है इसके अंति शिराप के वाले जो नीम होता और यह प्लाजमा में में समाप्त हो जाता है अब बात करते हैं इसकी तीसरी सनचना या का सकते हैं तीसरे भाग के बारे में जिसे मद्ध भाग कहते हैं यह तीसरा जो भाग है इस भाग को हम लोग मद्ध भाग कहते हैं या पांच से साथ इसक कि इसका जो व्यास है या जो डायमीटर है या एक माइक्रोन मीटर का ही होता है मैक्सिमम बता रहे हैं यह मैक्सिमम लेंट है पांच से साथ मैक्रोन मीटर और यह जो इसका डायमीटर है वो एक मैक्रोन मीटर, यह मैक्सिमम इसका क्या है, लेंथ है, आप देखें, यह देख रहे हैं, यह देख रहे हैं, यह देख रहे हैं, आपको टूडी में लंबत नजर आ रहा है, बास्तम यह क्या होता है, बेलना कार होता है, बेलना कार जिसे यह मेरा मारकर देख रहे हैं, तिश्री तरह से बेलना कार होता है, इसका ब्यास यह जो डायमीटर है, यह डायमीटर कितना का, एक मैक्रोन मीटर का जबके लेंद कितना है, पहुंच से 7 मैक्रोन मीटर का इसका लेंद होता है, और यह बलैक बला सनचना जो देख रहे हैं, लंबा तिश्री एक जो नीम कहत और यह जो आप बलाई नुमा देख रहें छला नुमा जो या इसा अलग कर के सब्सक्राइब, तो पालम सतीप्ट इतले में ईया संचना मिटोक कुण्ड्या को इस सनतना को माईटो कंडिया है जैसा के आप जानते हैं माईटो कंडिया क्या होता है नियो है और अपने गढ़ने टिर्वाध कोषिकता है और ओलनी अनुजि courणतरली सुकरानहिकषी людей जाता है ततर इसमें भी मैटो कोंडिया अब देखे मैं पहले बता जिए पाभर अब देः उड्या गिरी तो काम करने के लिए सुक्राणू थे ओने क्रीव होने के इन और चीमारी में इसी मैटो कॉंडिया स्लीका ओंडिया कहा कोई गाल पूंडिया और इंड कॉंडिया सुकरानूं में या मॉनम के चिकितने मयटो कॉंडिया होते हैं तो देखें यह जो मयटो कॉंडियां की संख्या है उस सुक्रानू में बहारी करता है यह 50 से लेकर 75 की संख्या मुझ सकते हैं मिनिमंफ पचास और मैकसिमंफ फचत्तर मान सकते हो जो एक-दम से कम जो एंजिनका सुक्राणु जरन सक्ष्म नहीं है उनमें मैटो कुंडिया की संख्या एक-दम हो सकती है जिससे यह सुक्राणु अनेक्टिभ होगा मैं उसकी बात नहीं कर रहा हू एक समान में जो सुक्रानु है न उसमें मैटो कॉंडिया की संक्षा क्या होगी 50 से लेकर 75 होगी इसकी संक्षा कितना होगा 50 से 75 हाँ जो यह गूगल जो टीचर गूगल पर केवल सर्च करते हैं तो उनके लिए मैं कहता हूँ गूगल को जो सिर्प मौनते हैं गूगल जो एक बार जो शिमेन निकलता है उसमें 80-100 मिलियन सुक्राणू होते हैं तो उसमें से बहुत में 50 किसी में 50 किसी में 55 शुर्षा कि संख्या हो सकती है और शुक्राणू को गती के लिए उड़ जाए ही स्मिलती है गती के लिए उड़ आइप नहीं मैं कहा रहा हूँ गती करन के लिए शुक्राणों को किर्यान भी थोने के लिए शक्रिये होने के लिए उड़ जा इसी माइटो कुंडिया से मिलती है अब इसका देखिए अन्तिम भाग है जिसे हम लोग पेल कहते हैं लास्ट पॉर्सन है जो यह सरवाधीक लंबा भाग यह उंपक पच्यास मैक्रोन मीटर तक होता है यह 50 माइक्रों मीटर तक होता है आप यहां का जो इसका ब्यास होता है जहांसे यह टेल स्टार्ट हुआ पूसरू हुआ यहां का ब्यास 0.5 ब्यास मतलब डामीटर गोलाई यह कितना होता है यह जिरो पौइंट फाइव माइक्रोन मीटर लेट जब कि लाश्ट में जये गाते जी रहल नास्ट में क्या जाएगा जी रहल जा जाएगा और यह जो बीच्चनीम आप देख रहे हैं या जो एक जो नीम है या टेल के अंतिम शीरे तक पाया जाता है तो इस परकार से आपने आज का जो टॉपिक देखा वो टॉपिक इस्ट्रेक्चर ऑफ यूमेनेस पर मियनि मानव शुक्रानू की सनचना है और यह आपके एक्जाम में कई बार कोश्चन पुछा हुआ है मेरे YouTube चेनल पर बार, बार देख कर शुन पर इसे याद कर सकते है, समंझ सकते हैं, और यह जो डिस्क्रिप्चन था वो केवल मानव सुकरानू का डिस्क्रिप्शन था, यह इट मींड हुमेन मेल गेमिट, सुकरानू, एस्पर्म का यह सनचना था, हाई माई स्टुडेंट, मैं आप लोग से कहना चाहूँगा, यदि आपको मेरा यूट्यूब पर दिया गया कॉंटेंट अच्छा लगता है, ता आप इससे लाइक अबस करें, साथ ही मेरे यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब भी करें, और उसे शेयर भी करें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिल सके कि मैं और भी अच्छे-च्छे टॉपिक आप लोगों के लिए अपने यूट्यूब आइटी पर देते रहूं, यदि इसमें से किन ही को कोई प्रॉ आप देते रहूंगा, धन्यवाद